E.M. Forster द्वारा लिखा essay Tolerance, जिसे हिंदी में सहिष्णुता कहते हैं, सहन शक्ति, सहनशीलता। आइए हम इसे हिंदी में पढ़ते हैं। हर कोई पुनर्निर्माण के बारे में बात कर रहा है। हमारे दुश्मन यूरोप में एक नई व्यवस्था के लिए अपनी योजनाएं बना रहे हैं, जिसे उनकी गुप्त पुलिस द्वारा बनाए रखा जाएगा, और हम अपनी ओर से लंदन या इंग्लैंड या पश्चिमी सभ्यता का पुनर्निर्माण करने की बात करते हैं, और हम इसे कैसे किया जाना है इसकी योजना बनाते हैं, जो सब बहुत अच्छा है। लेकिन जब मैं ऐसी बातें सुनता हूँ और देखता हूँ कि वास्तुकार अपनी पेंसिल तेज कर रहे हैं और ठेकेदार अपने अनुमान निकाल रहे हैं और अपने प्रभाव क्षेत्रों को चिन्हित कर रहे हैं और हर कोई काम में जुट रहा है, तो मुझे एक बहुत प्रसिद्ध श्लोक याद आता है, जब तक प्रभु स्वयं घर नहीं बनाते, अर्थात यदि ऊंचे उद्देश्य या सिद्धांत का मार्गदर्शन नहीं होता तो सारे प्रयास व्यर्थ हो सकते हैं जो इसे बनाते हैं। इन शब्दों की काव्यात्मक छवि के नीचे एक कठोर वैज्ञानिक सत्य छुपा है, अर्थात जब तक आपके पास एक स्थिर मनोवृत्ति, एक सही मनोविज्ञान नहीं होता, तब तक आप कुछ भी स्थायी नहीं बना या पुनर्निर्माण नहीं कर सकते। यह श्लोक केवल धार्मिक लोगों के लिए ही नहीं, बल्कि किसी भी दृष्टिकोण के कामगारों के लिए भी सत्य है। और यह महत्वपूर्ण है कि हमारे इतिहासकारों में से एक डॉक्टर अर्नल्ड टॉयनबी ने इसे अपने सभ्यताओं के विकास और क्षय के महान अध्ययन की प्रस्तावना में चुना। निश्चित रूप से एक सभ्यता के लिए केवल एक स्थिर मन की स्थिति ही एक मजबूत आधार है। वास्तुकार, ठेकेदार, अंतर्राष्ट्रीय आयुक्त, विपणन बोर्ड, प्रशासन निगम स्वयं से कभी भी एक नई दुनिया नहीं बना सकते। उन्हें उचित आत्मा से प्रेरित होना चाहिए और जिनके लिए वे काम कर रहे हैं उन लोगों में भी उचित आत्मा होनी चाहिए। उदाहरण के लिए, हमारे पास तब तक एक सुंदर नया लंदन नहीं होगा जब तक लोग बदसूरत घरों में रहने से इनकार नहीं करते। वर्तमान में वे परवाह नहीं करते, वे आराम चाहते हैं, लेकिन नगरीय सौंदर्य के प्रति उदासीन हैं। वास्तव में उनके पास कोई स्वाद नहीं है। मैं खुद एक भद्दी इमारत में रहता हूँ, लेकिन मैं कह नहीं सकता कि यह मुझे परेशान करता है। और जब तक हम परेशान नहीं होते, लंदन को सुंदर से पुनर्निर्माण करने की सभी योजनाएं स्वतः ही विफल हो जाती हैं। तो उचित आत्मा क्या है? हम सहमत हैं कि मूल समस्या मनोवैज्ञानिक है कि यदि प्रभु नहीं बनाएंगे तो कूटनीति या अर्थशास्त्र या व्यापार सम्मेलन काम नहीं कर सकते। लेकिन स्थिर मन की स्थिति क्या है? यहाँ हम अलग-अलग हो सकते हैं। जब अधिकांश लोगों से पूछा जाता है कि सभ्यता के पुनर्निर्माण के लिए किस आध्यात्मिक गुण की आवश्यकता होती है, तो वे प्रेम का उत्तर देंगे।
पुरुषों को एक दूसरे से प्यार करना चाहिए, वे कहते हैं, राष्ट्रों को भी ऐसा करना चाहिए, और फिर उस श्रृंखला की आपदाओं को रोका जा सकता है जो हमें नष्ट करने की धमकी दे रही हैं। सम्मानपूर्वक लेकिन दृढ़ता से मैं असहमत हूँ। प्रेम निजी जीवन में एक महान शक्ति है। यह वास्तव में सभी चीजों में सबसे बड़ा है, लेकिन सार्वजनिक मामलों में प्रेम काम नहीं करता। इसे बार बार आजमाया गया है, मध्य युग की ईसाई सभ्यताओं द्वारा और फ्रांसीसी क्रांति द्वारा भी, जो एक धर्मनिरपेक्ष आंदोलन थी जिसने मानवता के भाईचारे को पुनर्आश्वासित किया, और यह हमेशा विफल रहा है। यह विचार कि राष्ट्रों को एक दूसरे से प्यार करना चाहिए या व्यापारिक संगठनों या विपणन बोर्डों को एक दूसरे से प्यार करना चाहिए या पुर्तगाल में एक व्यक्ति को पेरू में किसी व्यक्ति से प्यार करना चाहिए जिसके बारे में उसने कभी नहीं सुना, यह हास्यास्पद, अवास्तविक, खतरनाक है। यह हमें अस्थिर और अस्पष्ट भावुकता में ले जाता है। प्रेम की आवश्यकता है, हम गुनगुनाते हैं और फिर पीछे हट जाते हैं और दुनिया पहले की तरह चलती रहती है। तथ्य यह है कि हम केवल उसी चीज़ से प्यार कर सकते हैं जिसे हम व्यक्तिगत रूप से जानते हैं, और हम बहुत कुछ नहीं जान सकते। सार्वजनिक मामलों में सभ्यता के पुनर्निर्माण में कुछ बहुत कम नाटकीय और भावनात्मक की आवश्यकता होती है, अर्थात सहिष्णुता। सहिष्णुता एक बहुत ही उबाऊ गुण है। यह उबाऊ है, प्रेम के विपरीत। इसे हमेशा खराब मान्यता मिली है। यह नकारात्मक है। यह केवल लोगों को सहन करने का मतलब है, चीजों को सहन करने में सक्षम होना। किसी ने भी कभी सहिष्णुता के लिए कोई ओड नहीं लिखा है या इसके लिए कोई प्रतिमा नहीं उठाई है। फिर भी यह वह गुण है जिसकी युद्ध के बाद सबसे अधिक आवश्यकता होगी। यह वह स्थिर मन की स्थिति है जिसकी हम तलाश कर रहे हैं। यही एकमात्र बल है जो विभिन्न जातियों और वर्गों और अंतर संबंधों को साथ मिलकर पुनर्निर्माण के काम में बैठने की अनुमति देगा। दुनिया लोगों से बहुत भरी हुई है, भयावह रूप से भरी हुई। इससे पहले कभी इतनी भरी नहीं हुई थी, और वे सभी एक दूसरे पर गिर रहे हैं। इनमें से अधिकांश लोगों को हम नहीं जानते और कुछ को हम पसंद नहीं करते। उनकी त्वचा का रंग नहीं पसंद करते हैं, कहते हैं, या उनकी नाक के आकार, या वे उन्हें कैसे फूंकते हैं या नहीं फूंकते हैं, या वे कैसे बात करते हैं, या उनकी गंध, या उनके कपड़े, या उनका जैज़ के प्रति लगाव या जैज़ से नापसंदी, और इसी तरह।
तो क्या करना चाहिए? दो समाधान हैं। उनमें से एक नाजी समाधान है। अगर आपको लोग पसंद नहीं हैं तो उन्हें मार डालो, उन्हें निष्कासित करो, उन्हें अलग करो और फिर इस बात का दावा करो कि आप पृथ्वी पर रहने के हकदार हैं। दूसरा तरीका बहुत कम रोमांचक है, लेकिन यह लोकतंत्रों का तरीका है और मुझे यह पसंद है। अगर आपको लोग पसंद नहीं हैं तो उन्हें जितना हो सके सहन करें, उनसे प्यार करने की कोशिश न करें। आप नहीं कर सकते, आप सिर्फ खुद को तनाव में डालेंगे। लेकिन उन्हें सहन करने की कोशिश करें। उस सहिष्णुता के आधार पर एक सभ्य भविष्य बनाया जा सकता है। निश्चित रूप से मैं युद्धोत्तर विश्व के लिए किसी अन्य आधार को नहीं देख सकता। जिस चीज की सबसे अधिक आवश्यकता होगी वह है नकारात्मक गुण, चिड़चिड़ाहट, छुई-मुई, चिड़चिड़ेपन, प्रतिशोध न होना। मैंने सकारात्मक आक्रामक आदर्शों में सभी विश्वास खो दिया है। वे इतनी शायद ही कभी बिना हजारों मानव प्रणालियों के घायल या कैद हुए लागू किया जा सकते हैं। मैं इस राष्ट्र को शुद्ध करूंगा, मैं इस शहर को साफ करूंगा जैसे वाक्यांश मुझे डराते हैं और घृणित करते हैं। जब दुनिया खाली थी तो वे मायने नहीं रखते थे, वे अब भयावह हैं। जब तक राष्ट्र एक दूसरे के साथ मिश्रित हैं, जब एक शहर अपने पड़ोसियों से जैविक रूप से अलग नहीं किया जा सकता है। और एक और बात, पुनर्निर्माण जल्दी संभव नहीं होगा। मैं नहीं मानता कि हम मानसिक रूप से इसके लिए तैयार हैं। वास्तुकार कितनी भी बुद्धिमानी से योजना बनाएं, दीर्घकाल में हाँ, शायद हमारी जाति का इतिहास उस आशा को सही ठहराता है। लेकिन सभ्यता में अपनी रहस्यमयी प्रतिगमन होते हैं और मुझे लगता है कि हम अभी उनमें से एक हैं और हमें इसे स्वीकार करना चाहिए और उसी के अनुसार व्यवहार करना चाहिए। सहिष्णुता, मुझे विश्वास है, शांति की स्थापना के बाद अनिवार्य होगी। यह हमेशा उपयोगी होता है कि एक ठोस उदाहरण लिया जाए और मैंने खुद से पूछा है कि अगर शांति हस्ताक्षर के बाद मैं उन जर्मनों से मिलूं जो हमारे खिलाफ लड़ रहे थे, मैं उन्हें प्यार करने की कोशिश नहीं करूंगा। मुझे ऐसा महसूस नहीं होगा उन्होंने मेरे छोटे बदसूरत फ्लैट की एक खिड़की तोड़ दी है, लेकिन मैं उन्हें सहन करने की कोशिश करूंगा क्योंकि यह सामान्य ज्ञान है कि युद्धोत्तर दुनिया में हमें जर्मनों के साथ रहना होगा। हम उन्हें नष्ट नहीं कर सकते जैसे उन्होंने यहूदियों का सफाया करने में सफलता नहीं पाई। हमें उन्हें सहन करना होगा, किसी उच्च कारण से नहीं बल्कि इसलिए कि यह अलग काम है जो किया जाना होगा।
मैं इसलिए सहिष्णुता को किसी महान अनंत काल से स्थापित दिव्य सिद्धांत के रूप में नहीं मानता, हालाँकि मैं शायद मेरे पिता के घर में कई महल का हवाला दे सकता हूँ ऐसे दृष्टिकोण का समर्थन करने के लिए। यह सिर्फ एक अस्थायी उपाय है जो एक भीड़-भाड़ और ओवरहीटेड ग्रह के लिए उपयुक्त है। यह तब पता चलता है जब प्रेम समाप्त हो जाता है, और प्रेम आमतौर पर तब समाप्त हो जाता है जब हम अपने घर और अपने दोस्तों से दूर हो जाते हैं और एक कतार में अजनबियों के बीच खड़े होते हैं। अन्यथा हम सोचते हैं, लोग इतने धीमे क्यों होते हैं, ट्यूब में इसकी आवश्यकता होती है, या लोग इतने मोटे क्यों होते हैं, टेलीफोन पर इसकी आवश्यकता होती है, या वे इतने बहरे क्यों हैं, या इसके विपरीत, वे इतना फुसफुसाते क्यों हैं। यह सड़क में, कार्यालय में, कारखाने में चाहिए, और यह सबसे अधिक वर्गों, जातियों और राष्ट्रों के बीच चाहिए। यह उबाऊ है और फिर भी इसमें कल्पना शामिल है, क्योंकि आपको हर समय किसी और की जगह खुद को रखना होता है, जो एक वांछनीय आध्यात्मिक अभ्यास है। सहनशीलता कमजोरी के समान नहीं है। लोगों के साथ रहने का मतलब उन्हें छोड़ देना नहीं है, इससे समस्या जटिल हो जाती है, लेकिन सभ्यता का पुनर्निर्माण जटिल होना तय है। मैं केवल इतना निश्चित महसूस करता हूँ कि यदि ऊंचे उद्देश्य या सिद्धांत का मार्गदर्शन नहीं हो तो प्रयास व्यर्थ हो सकते हैं। शायद जब घर बनकर तैयार हो जाएगा तो उसमें प्रेम का आगमन होगा और हमारे निजी जीवन की सबसे बड़ी शक्ति सार्वजनिक जीवन में भी राज करेगी। Thank you.